नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी यूटूब चैनल अनूप ऑनलाइन पर तो हम लोग कर रहे हैं कि लाज 12th NCRT मैट्स का एक्सरसाइज 7.2 तो पिछली वीडियो में में क्योशन नमर 15 तक कर चुके हैं आज कि इस वीडियो में में क्योशन नमर 16 से इस्टार करेंगे तो अगर आप हमारा पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी आप जाके देख सकते हैं तो बीना समय गमाई आईए श्टार्ट करते हैं क्योशन नमर 16 तो क्योशन नमर 16 दिया है e to power 2x plus 3 क्या क्योशन 16 दिया है e to power 2x plus 3 इसका हमको निकालना है integration ठीक है किसके रिस्पेक्ट में dx के रिस्पेक्ट में ठीक है क्योशन हमारा है क्या, e to power 2 x plus 3 का integration निकालना है dx की respect में अब देखे, इसका integration निकालना के लिए क्या करते हैं हम को 2 x plus 3 को t मानना पड़ेगा ठीक है, देखे 2 x plus 3 को मानन लिए हमक्या t, अब t क्यों मानने क्योंकि यह function है और हम मेरे पास formula क्या है e to power x का formula है e to power x ही होता है integration में formula है हमार पास ठीक है तो इसको हम e to power t बना देते हैं x है इसलिए t माने है ठीक है तो देखिए जब इसका differentiation करेंगा तो क्या होगा 2 आएगा और x को होजाएगा 1 और इसको होजाएगा 0 is equal to t क्या होगा dt upon dx क्योंकि x के respect में differentiation कर रहे है ठीक है तो dx को जब इसकों बिदा ट्रांसपर किये तो हो गया क्या dx is equal to dt upon और 2 को इधर भेच दिए तो यह 2 ठीक है तो अब रख देते हैं dx is equal to dt upon 2 dx के ज़र रख देते हैं dt upon 2 तो होगा integration of dt upon 2 बच्चा कि हमरे पास e to power 2x plus 3 e to power 2x plus 3 को हम क्या माने है t तो रख देते हैं t तो नया question हमरे पास e आ गया ठीक है ठीक है 1 upon 2 को पहले बाहर ले लिए constant है e to power t dt है बच्चा हमरे पास और पर फर्मूला क्या है e to power x क्या होता है e to power x ही होता है इसमें कोई change नहीं होता तो यह पर e to power t को क्या होगा यह भी e to power t ही होगा ठीक है plus c अब रख देते हैं ठीक ही वे लिए जो t माने थे हम क्या होने थे 2x plus 3 को t माने थे तो रख देते हैं t is equal to 2x plus 3 तो होगा 1 upon 2 e to power होगा 2x plus 3 plus c तो यह होगा है कि हमारा question number 16 का answer हम लोग करते हैं question number 17 ठीक है question number 17 तो question number 17 हमारे पास दिया है x upon me e to power x square ठीक है question दिया हमारे पास x upon me e to power x square dx इसका हम पुने कालना है integration dx के respect में ठीक है अब देखिए यहाँ पर किसको t मान देंगे हम हम यहाँ पर x square को यह दिक्टी मानते हैं और जब इसका differentiation करेंगे तो क्या आएगा x आएगा मतलब उपर वालटा मारा है तो इसलिए इसको t मान लेते है ठीक है और एक और region है देखिए फार्पुन हमारे पास किसका है x square को मान लीए मान लीजे t जब इसका differentiation करेंगे तो जाएगा 2x is equal to dt upon dx ठीक है अब यहाँ पर dt upon dx कैसे हुआ क्योंकि जब d का dx के respect में differentiate करेंगे तो जाएगा dt upon dx ठीक है अब dx को इधर transfer किया और 2 इधर तो जोगे x dx is equal to dt upon 2 तो अब रख देते हैं x dx की जब रख देते हैं dt upon 2 ठीक है तो रख दिए dt upon 2 और बचा कि हमरे पास 1 upon e to power x square और x square को हम क्या माने है t माने है तो जाएगा e to power t ठीक है आप देखिए यह क्या हो गया पहले constant है पहले इसको बाहर ले लिए तो 1 upon 2 बाहर हो गया बचा किया 1 upon e to power t dt अब इसको उपर ले जाएगे इसको e to power t को तो जाएगा 1 upon 2 e to power जाएगा माइनस t dt integration ठीक है तो देखिए अब इसका integration कैसे करेंगे फॉर्मूल अमरे पा क्या है e to power x का क्या होता है e to power x ही होता है integration ठीक है हमारे पास क्या है e to power है minus t ठीक है तो यह भी जानते है एक फॉर्मूल होता है e to power जाएगी ax है तो इसको क्या होगा e to power ax upon में होगा a यह भी फॉर्मूल यह है है ना देखिए यहाँ पर क्या है minus t है हम मान सकते है minus 1 into t देखिए यह ज़िए minus 1 into t माने तो क्या आएगा minus t ही आएगा ठीक है तो minus 1 की जाएगे हम रख देते हैं मान लिजी a है मान लिते है a is equal to minus 1 है तो इसका integration होगा क्या होगा 1 upon 2 e to power ax ही होगा मतलब e to power minus t ही होगा और upon में क्या है a जाएगा तो यह minus होगया और 1 upon 2 है और e to power minus t plus c ठीक है अब ड्रगते तेते हैं t की value तो t किसको माने थे x square को माने थे तो रख जेते हैं t की जगाए x square तो गया 1 upon 2 minus में e to power minus t की जगा होगय x square plus c तो यह होगा है question number 17th का answer अब हम लोग करते हैं question number 18th तो अब question number 18th क्या दिया है e to power 10 inverse x upon में 1 plus x square e to power 10 inverse x upon में 1 plus x square इसका हमको निकालना integration dx के respect में तो देखिए इसका integration निकालने के लिए का करते हैं हम जानते है formula e to power x का होता है e to power x ठीक है e to power x का जो integration होता है क्या होता है e to power x ही होता है तो यह पर क्या है e to power 10 inverse x है तो इसलिए हम 10 inverse x को यहां पर t मानेंगे और एक और रीजन है 10 inverse x को t मानने का क्योंकि इसका जब differentiation निकालेंगे तो आएका 1 upon 1 plus x square ठीक है इसलिए इसको हमाने टी तो 10 inverse x को हमाने लिए टी जब इसका differentiation करेंगे तो हो जाएगा 1 upon 1 plus x square इसकोल टी टी अपॉन डी एक्स ठीक है तो अब देखिए डी एक्स को ट्रांसफर की इधर तो यह 1 upon 1 plus x square dx इसकोल टी ठीक है तो अब रख देते हैं 1 upon 1 plus x square की dx की जगए dt तो रख दिए हैं पर dt बचा कि हमारे पास यह तो हो गया वर इसको तो माल लिए यह पन क्या dt इसकी इसके हिसाब से ठीक है बच्छा कि हमारे पास e to power 10 inverse x e to power 10 inverse x और 10 inverse x को हमाने है t ठीक है तो नया question हमारा हो गया integration of e to power t dt ठक है अब देखिए हमारे पास क्या आगया e to power t dt अब इसका integration निकालने के लिए करते हैं हमरे पास फर्मूल रहा है e to power x को क्या होता है e to power x ही होता है कोई change नहीं होता है इसमें तो e to power t को क्या होगा e to power t ही होगा plus c ठीक है अब रख देते हैं t की value t की इसको माने थे हम 10 inverse x को माने थे t तो रख देते हैं t की जगे 10 inverse x plus c तो यह होगा हमारा question number 18th का answer अब हम लोग करते है question number 19th ठीक है तो question number 19th क्या दिया है e to power 2x minus 1 अब आउन में e to power 2x plus 1 ठीक है e to power 2x minus 1 तो यहाँ पर नीचे में ठीक है e to power 2x minus 1 upon में e to power 2x plus 1 ठीक है इसका integration निकालना है d x के respect में ठीक है अब देखे हम इसमें अब किसको मानेंगे यदि इसको टी मनते हैं तो ना तो यह आ रहा है ना इसको टी मानते तो ना तो यह आ रहा है अब क्या करते हैं ध्यान से दिखिए यदि हम दोनों में e to power x का divide करते हैं तो यह बढ़ करके देखते हैं तो कि e to power 2x upon me e to power x minus 1 upon e to power x upon में क्या है e to power 2x upon me e to power x plus e to power 1 upon e to power x अब देखिए जब यह उपर जागा तो हो जागा minus जब यह माइनस हो जागा तो क्या होगा यह पर हो जागा minus x तो जागा e to power x minus में जब यह उपर जागा तो हो जागा e to power minus x यह भी upon में जब यह उपर जाएगा तो minus हुजयागा तो जब देवाद लाई जब यू उपर जाएगा तो जाएगा year to power minus x ठीक है यह जो हमारे पाल देखिए कैसे to power 2x है और आपर to power x है जब यह उपर जाएगा तो जाएगा minus minus x हुजएगा ना जो 2x minus x एक्स बचेगा अब यह उपर जागा तो जागा माइनस एक्स उसी परकर जब यह उपर जागा तो होगा माइनस तो टू एक्स माइनस एक्स बचेगा ठीक है और यह पर यह प्लस में तो जागा उपर जागा माइनस ठीक है अब देखे अब क्या किसी को टी मान सकते हैं क्या e to power minus x कुमान लेते हैं t जब इसका डिप्रेंसेशन करेंगे तो e to power x क्या होता है डिप्रेंसेशन e to power x होता है और e to power minus x क्या होगा minus e to power minus x होगा is equal to dt upon dx ठीक है अब dx को दे ट्रांसपर किया इधर e to power x minus e to power minus x dx is equal to dt अब देखिए question हमारे पास इस टाइब में था क्योंकि हमें इसको easy कर लिए थे यहाँ अब देखिए e to power x minus e to power minus x और यह क्या है e to power x minus e to power minus x dx dx is equal to dt अब क्या करेंगे इसकी जगह यह उपर वाले की जगह रख देते हैं dt ठीक है तो रख दिये हैं यह हमारे पास one upon यह बचा और इसको मान चुके क्या t देखिए e to power x minus e to power minus x dx की जगह दिये dt इसके इसाब से बचा क्या हमारे पास one upon e to power x plus e to power minus x और इसको मान चुके हैं क्या t तो क्या one upon t integration ठीक है यह हमारे पास आगे question नए question ठीक है हमको निकालना है इसका integration देखिए यहीं पल कर लेते हैं खाली जगह ठीक है इसको लेख लेते हैं एक बार उपर है न तो गया integration of one upon t dt हमको निकालना है यह है ठीक है अब देखिए हमारे पास formula है कि one upon x का जो integration होगा क्या होगा log x ठीक है formula हमरे पास यह है यह है जो बहुन अपन ट का integration निकालना है तो क्या आएगा log t आएगा x कि एगा t plus c ठीक है integration constant log t plus c हम t की value रख देते हैं यहां पर तो ठीक इसको माने थे हम e to power x plus e to power minus x को तो होगा log of e to power x plus e to power minus x plus c तो यह होगा हमरा question number 19th का answer हम लोग करते है question number 20 question number 20 क्या दिए हमरे पास e to power 2x minus e to power minus 2x upon में e to power 2x plus e to power minus 2x इसका आम को निकालना है integration d x की respect में ठीक है अब देखिए इसका integration निकालने के लिए ठीक को मानेंगे हम बताई है आप ठीक है तो यदि हम इसको टी माने किसको e to power 2x plus e to power minus 2x को तो यह तमार है उपर वाला तो इसको टी मान लेते है e to power 2x plus e to power minus 2x is equal to t मान लिए आप करते हैं इसका differentiation तो इसका differentiation क्या आएगा 2e to power 2x आएगा कि अप डिप्रेंसेशन तो आप जानते होंगे 2e to power 2x आएगा प्लस इसका डिप्रेंसेशन क्या एगा minus minus 2e to power minus 2x ठीक है इसकोल 2 dt upon dx आएगा ठीक है क्योंकि t का हम dx के एस्पेक्ट ने डिप्रेंसेट किये हैं तो होगे dt upon dx अब योगे 2e to power 2x minus 2e to power minus 2x is equal to dt upon dx अब लेते हैं 2 common इसमें तो क्या होगे e to power 2x minus e to power minus 2x is equal to dt upon dx अब dx को इधर ट्रांसपर किये और 2 को इधर किये तो देखिए e to power 2x minus e to power minus 2x dx is equal to dt upon 2 ठीक है यह क्या गया e to power 2x minus e to power minus 2x e to power 2x minus e to power minus 2x योपर अब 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 है और dx इसकोल तो रख देते हैं dt upon 2 ठीक है क्योशन में तो रख दिये dt upon 2 ऊपर वाल इटम की जाए पूरे बाचा कि हमारे पास 1 upon e to power 2x plus e to power minus 2x e to power 2x plus e to power minus 2x को माने है mt तो कि 1 upon t यह नया क्योश्चन हमारे पास यह आगे है integration का अब जो constant पहले इसको बाहर ले लिए 1 upon 2 बाहर integration of 1 upon t dt ठीक है फिर वही ठीक है जब 1 upon x को होता है log x तो 1 upon t क्या होगा log t होगा ठीक है तो e to power 2x plus e to power minus 2x plus c तो यह होगी हमारे question number 20 का answer ठीक है तो अगर आपको मारे वीडियो पसंद आए तो मारे वीडियो को लाइक कीजिए share कीजिए और हमारे चैनल को subscribe कीजिए धरन्यवाद